Hello everyone, welcome to our channel. आज है हमारी फॉर्मूला क्लास का छठा दिन, यानी कि क्लास सिक्स। और इससे पिछली फॉर्मूला क्लासेस अगर आप सभी ने नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करके आसानी से आप पिछली क्लासेस देख सकते हैं। और आज की वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। तो यहाँ पर आज हम समझेंगे डीप नेक ब्लाउज में शोल्डर और आर्म होल का बहुत ही सरल तरीका, जो इससे पहले मैंने आपको नहीं बताया होगा। बिगिनर भी इस तरीके को देखकर डीप नेक ब्लाउज आसानी से बना लेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर deep neck blouse shoulder formula और आर्म होल की मैंने हेडिंग डाली हुई है। पहले हम थोड़ा थ्योरी पढ़ते जाते हैं, साथ साथ ड्राफ्टिंग को समझते जाएँगे। Deep neck blouse draft plus theory. Deep neck blouse को आज हम बहुत ही सरल तरीके से समझेंगे। डीप नेक के दो तरीके होते हैं, डायरेक्ट शोल्डर कम कर देना, बीच में से शोल्डर कम करके कट कर देना। देखिए यहाँ पर दो मेथड होती है डीप नेक बनाने की। पहली जो मेथड है आज हम वही समझेंगे। दूसरी जो मेथड है इसमें अगर आप बैकलेस भी बनाते हैं तो भी 100% आपके कभी भी कंधे नहीं गिरेंगे। तो अगर आप कहेंगे तो मैं ये वाला तरीका भी आप सभी के साथ शेयर कर दूँगी, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इसमें हम शोल्डर बराबर ही लेते हैं, शोल्डर का हाफ करके, लेकिन उसकी कटिंग थोड़ा सा अलग तरीके से होती है। शोल्डर को हम बीच से कट करके निकालते हैं डीप नेक में, तो ये थोड़ा सा अलग तरीका होता है। ठीक है, तो आज जो हम तरीका देखने वाले हैं वो है डायरेक्ट शोल्डर कम कर देने वाला। ओके, 12 इंच भी आपका डीप है, 13 इंच भी आपका डीप नेक है, तो भी आपके कंधे कभी ना गिरे। तो फिर ये वाला तरीका मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी। अगर आप कहेंगे तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आप सभी के साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूँगी। ठीक है, अब आगे देखते हैं। तो आज हम डायरेक्ट शोल्डर कम कर देने का तरीका सीखेंगे, जो कि ऊपर वाला पॉइंट है, deep neck blouse shoulder formula. तो देखिए पहले हम शोल्डर का फॉर्मूला देख लेते हैं, उसके बाद हम आर्म होल का फॉर्मूला देखेंगे। तो यहाँ पर अगर बात करें हम डीप नेक की, कि डीप नेक कहाँ से स्टार्ट होता है, तो 7 से 8 इंच से हमारा डीप नेक स्टार्ट हो जाता है। आप 8 से भी मान सकते हैं, 7 से भी मान सकते हैं। ठीक है, deep neck blouse shoulder formula यानी कि कंधी का फॉर्मूला हम देख रहे हैं। फुल शोल्डर का हाफ, यानी मतलब जो भी आपका शोल्डर आया है बॉडी से लेने पर, ब्लाउज से नापने पर, उसका आपको पहले तो आधा करना है। फुल शोल्डर का हाफ माइनस टू इंच, शोल्डर का आधा कर लीजिए माइनस दो इंच कर दीजिए। ठीक है, ये सभी डीप नेक के लिए है, बहुत ही इजी फॉर्मूला है और आप बनाएँगे तो परफेक्ट फिटिंग भी आएगी। ठीक है, 12, अब यहाँ पर एक थोड़ी सी ध्यान देने की बात है कि अगर 12-13 शोल्डर है आपका तो आप टू इंच माइनस कर देंगे तो आपके पास पट्टी ही बिल्कुल छोटी बच जाएगी, ठीक है? तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है कि अगर आपका शोल्डर 12 या 13 है, इससे ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं, आप शोल्डर का हाफ़ माइनस टू इंच कर दीजिए। लेकिन अगर आपका शोल्डर 12 13 ही है तो आप यहाँ पर 1.7 इंच यानी कि पौने दो इंच माइनस करेंगे, ठीक है? शोल्डर का हाफ़ तो करेंगे ही सही, शोल्डर का हाफ़ माइनस पौने दो इंच यानी कि 1.7 इंच, टू इंच नहीं करेंगे, थोड़ा सा कम करेंगे, ठीक है? अब मैं पेज टर्न कर देती हूँ। अब यहाँ हम उदाहरण के थ्रू समझ लेते हैं, जैसे कि हमारा शोल्डर है 14 यानी कि 14 इंच, ठीक है? अब 14 का हमें आधा करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया फॉर्मूला कि शोल्डर का हाफ़, तो शोल्डर का हाफ़ करेंगे तो कितना आ जाएगा? सेवन इंच आ जाएगा। 14 का हमने आधा करा, 14 का हाफ़ सेवन इंच, और इस सेवन में से हमें टू इंच माइनस करना है क्योंकि हम बना रहे हैं डीप नेक, तो सेवन में से टू इंच माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? फाइव इंच आ जाएगा। तो ये फाइव इंच आपका क्या है? शोल्डर निकल कर आया है, ठीक है? तो इसी तरीके से आप किसी भी साइज का शोल्डर निकाल सकते हैं। अगर आपका शोल्डर 12-13 है तो उसका हाफ करके आपको दो इंच की जगह पौने दो इंच माइनस कर देना है, ठीक है? तो आई होप ये शोल्डर का फॉर्मूला आपको क्लियर हो गया होगा डीप नेक में। अब डीप नेक में आर्म होल का फॉर्मूला हम देख लेते हैं। Deep neck arm hole formula, deep neck का आर्म होल फॉर्मूला, इसके लिए आपको सीने का नाप ले लेना है, यानी कि चेस्ट का नाप, ओके? चेस्ट यानी कि सीना, चेस्ट 36 है तो आपको क्या करना है, फॉर्मूला है हमारा है चेस्ट डिवाइडेड 6, यानी कि सीने का छठा हिस्सा। जो भी आपका सीने का नाप है उसे आप 6 से भाग दे दीजिए। अब इसमें क्या तरीका है जो आपको थोड़ा सा चेंज रहेगा, जैसे कि फॉर्मूला मैंने पहले भी आपको बताया, लेकिन डीप नेक में थोड़ा क्या चेंज है वो भी आपको देख लेना है। तो फॉर्मूला हमारा क्या है, सीने का नाप डिवाइडेड 6, यानी कि उसका छठा भाग। हमारे केस में चेस्ट कितना है 36, 36 को हम 6 से डिवाइड करेंगे, चाहे बड़ा साइज हो या छोटा साइज हो, हम 6 से ही डिवाइड करेंगे। तो हम 36 चेस्ट को 6 से डिवाइड करेंगे, यानी 36 सीने को 6 से भाग देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, छह छाई छत्तीस। तो हमारी आर्म होल लेंथ निकल कर कितनी आई, 6 इंच निकल कर आई। लेकिन इसमें एक ध्यान देने की बात है, देखिए नॉर्मली मैंने पहले पिछली क्लास में भी आपको बताया, लेकिन इसमें एक चीज अलग है। इस तरह से आप सभी चेस्ट साइज का आर्म होल निकाल सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर शोल्डर स्लोप वगैरह के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं लेना है एक्स्ट्रा, और ना ही प्लस माइनस करना है कुछ भी। मैंने आपको पिछली क्लासेस में इसमें प्लस करने के लिए भी बताया है हाफ इंच, लेकिन डीप नेक में ना तो आपको शोल्डर स्लोप के लिए कुछ लेना है और ना ही आपको सिलाई मार्जिन लेना है, ठीक है? इस बात का ध्यान रखिए। डीप नेक में हम आर्म होल का फॉर्मूला सिंपल तरीके से देखेंगे। जो भी आपका चेस्ट है उसे आपको 6 से भाग दे देना है, निकलकर आपका आर्म होल आ जाएगा। आपको कुछ भी प्लस करने की जरूरत नहीं है, ना ही शोल्डर स्लोप शोल्डर डाउन का मार्जिन लेने की ज़रूरत है। आपने सिर्फ़ सीने का छठवां हिस्सा निकालकर आर्म होल की लंबाई का निशान लगा लेना है। तो यह बहुत ही सरल तरीका है डीप नेक बनाने का, ठीक है? अब आप ये डायग्राम देख पा रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि हमें डाउन किस तरह से करना है तो जो मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि डीप नेक में आपको नेक की साइड डाउन करना है, ताकि आपके कंधे ना गिरे। तो आपको यहाँ पर इंच टेप रखकर हाफ़ इंच नेक की तरफ़ निशान लगाना है। आप यहाँ पर रखकर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर रखकर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है? तो इस तरह से आपको आधा इंच लेकर तिरछा मिला देना है इस तरह से। आप यहाँ से नापे या यहाँ से नापे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई फिटिंग का इशू उसमें नहीं आएगा। तो आपको आधा इंच लेकर आर्म होल में इस तरह से तिरछा ला देना है, ठीक है? तो ये होता है डीप नेक का, जो कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ। अब एक चेंज और कीजिएगा आप डीप नेक में तो भी आपकी फिटिंग जो होगी वो बहुत अच्छी आने वाली है। देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि आप यहाँ नेक के साइड से भी हाफ़ इंच डाउन कर सकते हैं, यहाँ से लेकर भी आधा इंच इस तरह से तिरछा मिला देते हैं, मिला सकते हैं। दोनों तरीके सही है, आप यहाँ से आधा इंच लीजिए या यहाँ से आधा इंच लीजिए। अब फॉर्मूला तो आपका मैंने बता ही दिया, शोल्डर का हाफ़ माइनस दो इंच, ये आपका शोल्डर का फॉर्मूला है डीप नेक का, और आर्म होल का फॉर्मूला है चेस्ट डिवाइडेड सिक्स। अब यहाँ पर ना तो मैंने कोई सिलाई मार्जिन लिया है, देखिए, ना ही कोई मैंने शोल्डर स्लोप के लिए एक्स्ट्रा रखा है। सीधा सीधा यहाँ से जो भी सीने का छठा भाग यानी कि चेस्ट डिवाइडेड सिक्स करने पर मिला, उसी की मैंने यहाँ पर आर्म होल लेंथ ले ली है। अब अब उसके बाद में आपको यहाँ पर हाफ़ इंच पर एक निशान लगाना है और उसे इस तरह से तिरछा मिला देना है। तो ये जो कपड़ा साइड से आपका कम हो जाएगा ना, तो इससे भी आपके कंधे नहीं गिरेंगे और ना ही यहाँ पर बगल के यहाँ सल बनेंगे। तो ये तरीका भी आप जरूर ट्राई कीजिएगा। तो ये हमारी थ्योरी और ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है डीप नेक की, ठीक है। और ये हमारा शोल्डर और यहाँ पर हमारा आर्म होल होता है। सो गाइस, ये थी हमारी आज की थ्योरी। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.